अब कहा से आए वे हैं जानपुर जिले से जानपुर मतलब यूपी यूपी यहां पर आपको प्रॉडक्ट इन प्राइज रचेसी लगे अच्छी लगे अच्छी लगे अपको के सामने आपका पैकिंग कराना चाहते हैं जी तो फिर हमारी जू पीफ है आपको हां बोले कि आपको के सामने माल लेकर जाना है तो आप बिलकुल लेकर जा सकते हर तरह की सपोर्ट हम आपको करते हैं नमस्कार मैं शिवानी आप सभी का स्वागत करती हूँ अजमेरा फेशन में और आज मैं आपको अजमेरा फेशन में किसी प्रोड़क दिखाने वाली नहीं हूँ या फिर बिजनस रिलेटीड कुछ आईडियास भी नहीं देने वाली हूँ आज हम डिरेक्ली बात करेंगे हम पर कैसे रहा है और उनका ब्यापार में एक्सपिरिंस कैसा रहा है तो चलिए हम उनसे बात करते हैं जानपूर जिले से जोनपूर मतलब यूप उत्तर प्रदेस से आए पे हैं तो फिर आपको अजमेरा फेशन की बारे में केसे पता चला अजमेरा फेशन में सुरत आया मेरा सुरत में रूम है गाउं के लोग रहते हैं वहाँ पे आया तो बोले कि कायं किने तुम इदर जो आज अज मेरा फैसन पे देख लो अच्छा लगी तुमाल लेना ओच लेना हम उख्छा का निय tracked लेताहों तो हम आपको नहीं करा से हम अद्वीन वहार मुझे अच्छा लगा समझाने का तरीका भी अच्छा लगा सब्सक्राइब में कि क्योंड़कर आप जहां से भी है हम आपको वहीं का salesperson देते क्योंकि उनको knowledge होता है आपकी area का उनको यह ज्यादा पता है कैसे बात करना है क्या आपकी area में चलेगा और आपको वो ideas भी देंगे कि कैसे customers को आप convert कर सकते कैसी customer को आप pitch करेंगे कि यह product लेना चाहिए वो आपको हर तरह की ideas दिये ह अच्छी लगे आपने जैसे बोला कि आप market घूम के इधर आए हैं market से अच्छा है या फिर market से अलग है market से अलग माल है अलग माल है price रेंस केसा है क्योंकि माल तो कहीं से भी आप ले लेंगे matter करता है पैसा आपको price केसा लगा price भी अच्छा लगा और मैं आपको हमेशा कहिती हूँ कि asmira fashion जो price में product देता है पूरे सूरत में आपको कहीं और नहीं मिल सकता मैं इससे लिए नहीं कह रही हूँ आपको बुलाने के लिए यहां पर वाके में आपको अच्छे product in varieties मिलते हैं तो सर आपका कब से दुकान है मेरा दुकान हो गया काफी सारे लोग बौलते हैं कपड़ों की वियपारी नहीं है पहले जैसा महौल ही नहीं है पहले जेसी नहीं टो आपको क्या लगता है यह तो सही कह रहा है कि response लेक है को ज्यांच कम हो चुका है corona के बाद से लेकिन थोड़ा से कि धीरे धीरे marketing उरू हो लोग फिर से अपन 21 तक जो situation था, अभी दो साल हो चुके, क्या है उस situation ऐसी है या फिर बदलाव आई है, नहीं थोड़ा तो बदलाव आई है, बदलाव आई है और ये कपड़ों के प्यापार के अंदर मुनाफा कैसी है मुनाफा तो वही डबल रहता है, या फिर मार्केट बनाने के लिए हमें कम में देना पड़ता है ताकि कस्टमर खुष रहे, फिर दोबारा आए बिल्कुल, अगर आपका starting business है तो फिर अपना जाता मत दिके, कस्टमर का देखे क्योंकि वो long time है फिर अगर आपका constant हो जाएगा ना, रेगुलर कस्टमर सापके बन जाएगे ना, फिर बढ़िया चलेगा तो सर, इतने सारे ब्यापार है आपने कपड़ा को क्यों चुना क्योंकि मुझे business करना था तो business करना था तो और भी तो product है तो मेरे किसमत में यही लिखा था ना आपको यह पता चल गया होगा लेकिन कपड़ा कभी सेजनल नहीं है 365 दिन बिखता है लेकिन पैसा है टेंड में पैसा ज्यादा पैसा है लेकिन यह सीजन में रहता है बाकी दिन तो बैठो ले दे के बड़ाबर हो जाएगा अभी हमारा 10,000 का महिना का पगार है उसमें से 10-15 दिन छुट्टी मार दिये तो जितने का मैना का पैसा कमाया हूँ सब बरबर हो गया ले दे के कुछ भी नहीं बचा यह भी तो बचना चीए ना तो इसके वज़े से में कपड़ा कर लाएंगा ताकि मतलब मेरा हमेशा का रोलिंग चलता रहे मतलब रेगुलर्ली आपका मतलब पैसा का रोटेशन होता रहे तो आप अभी खुस है आपकी बयापार से हाँ खुस है अज मेरा फेशन से खुस है मतलब 100% मैं अपने दुकान का देता हूँ चलाने के लिए 100% देता हूँ चोटे से बिजनेस का तो डेफिनिटली हमें अपना एफर्स दो गुना देना चाहिए जितना हम दे सकते हूँ उसे थोड़ा ज्यादा ही देना चाहिए जो भी हम्हें कस्टमर देख है लास्ट में यहीं कहना चाहिएंगे कि आप अपना जब चलाने के लिए कोसिस कर रहे हैं तो आप चलाएए लेकिन वहां पर क्या है कि आपको ऐसा करिए कि हमारा बिजनस स्टमर को आपका बात खीच सके बात बोलने का लहजा आपका सही होना चाहिए लेंग्वेश सही होना चाहिए ताकि वो उनको लगे कि नहीं अच्छा बंदा है यहां से माल लेना लाइक है ऐसा और 100% अपने भरोसे से दुकान चलाईए यह नहीं है कोई भी धंदा जो भी छोटा मोटा जो भी हो अगर आप लड़के पर डिपेंड करेंगे तो वो धंदा चलेगा ही नहीं खुद जितना कर पाओ चाहे आपका चार रुपे कम इंकम हो लेकिन खुद चलाओ किसी पर वरोसा करना बिस्वास नहीं है आज कल गल्ले पर खुद बैठो प्रसक्व बहुत चुछ बात है तो आज मैं यहा तक पहुचा हूँ यह उनी का क्रपा रिपार के आहां च्टो मुझे रिस्पॉंज अच्छा लगा कि कपड़ा यह मेरे कस्टूमर बहुत बने हैं कस्टूमर मुझसे खुछ होके जाते हैं और मैं यह खुछ सोच तो भगवान है वो एक बार लेख जाएं दुबारा मेरे दुकान पर आएं मैं इतना मनाता हूं सुबार इतना प्राथना करता हूं और अपने पर आपका फंडा क्लियर है बिजनेस को लेके और आप लगते भी बहुत यंग है हाँ भी हमारा 21 साल उमर है बिलकुल देखे 21 साल उमर में बोलता है जरूरी नहीं होता है मैचौर होने के लिए एक्सप्रियंस जरूरी है हाला के बहुत सारी चीज़े सिखा देती है और सर आज के दिन में कंप्लेटली बिजनेस को समझ चुके और वो कभी नहीं जुकेंगे क्योंकि जो बेसिक फंडा होता है एक ब्यापार का की टाइम पे दुकान जाना है दिन भर डटके बेठना है कस्टमर को अच्छे से रेस्पॉन्स करना है क्योंकि आज कल के बंदेसर हमारी उमर की कहीं पर भी पेटे फोन चलाते रहते हैं पोन पर मन रहते हैं अप गल्ले क्योंकि बात करके बहुत अच्छा लगा मैं चाहूंगे आपका ब्यापार एसे ही चले और 21 साल की उमर में अगर आप इतना तरक्की किये हैं तो फिर आगे आप और करे यही मेरा प्रार्थना है थैंक्यू सूमच झाल